लोग प्रश्न करते हैं कि महाराज जी कथा कब तक सुननी चाहिए या कितनी बार सुननी चाहिए तो शास्त्र कह रहे हैं कि भईया अच्छा लोग कथा सुनने के लिए क्यों इतना दिमाग लगाते हैं समझ में नहीं आता जब भी कहीं भजन की बात, मैंने पहले दिन भी कहा था, जब भी भजन की कता की बात होती है तो लोग कहते है, what's my profit, इसमें मेरा क्या फाइदा है और मैं व्यास गादी से कहना चाहता हूँ, भईया जितना फाइदा यहाँ है, उतना दुनिया में कहीं आपको नहीं मिलने वाला और देखिए, यदि ये फाइदा आपके जीवन में आ गया तो दुनिया भर के सब फाइदे ठाकर जी देदाएंगे और यदि ये फाइदे से वंचित रह गए तो महराज दुनिया में अरबों रोपे का फाइदा हो जाएगा, लेकिन वो शूनी ही माना जाएगा क्यों? बोले वो करोड रोपे, अरबों रोपे, एक ना एक दिन बेटा चना लेगा, बेटी बांट लेगी, बेटा बांट लेगा, मकान, दुकान, गाड़ी सब बट जाएगा यदि आपके जीवन में नहीं बटेगा, तो अरिद्वार गंगा के तट पर किया गया भजन कोई नहीं बांट पाएगा, ये सीदे ठाकुर जी के धाम तक जाएगा इसे कोई नहीं बांट पाएगा